C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-7, भिन्न, पृष्ठ 154, प्रश्नावली 7.2। 1। संख्या रेखाएं खींचिए और उन पर निम्नलिखित भिन्नों को बिंदु रूप में दर्शाइए। ए 1/2, 1/4, 3/4, 4/4। बी 1/8, 2/8, 3/8, 7/8। सी 2/5, 3/5, 8/5, 4/5। 2। निम्नलिखित को मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त कीजिए। ए 20/3, बी 11/5, सी 17/7, डी 28/5, ई 19/6, एफ 35/9। 3। निम्नलिखित को विषम भिन्नों के रूप में व्यक्त कीजिए। ए 7 3/4, बी 5 6/7, सी 2 5/6, डी 10 3/5, ई 9 3/7, एफ 8 4/9। 7.6 तुल्य भिन्न। भिन्नों के निम्न निरूपणों को देखिए। आकृति 7.10, पृष्ठ 155। ये भिन्न 1/2, 2/4, 3/6 हैं, जो कुल भागों में से लिए गए भागों को दर्शाती हैं। यदि हम इन भिन्नों के चित्रीय निरूपणों को एक दूसरे पर रखें तो वे बराबर होंगे। क्या आप इससे सहमत हैं? ऐसी भिन्न तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस कहलाती हैं। ऐसी ही तीन और भिन्नों को बताइए जो ऊपर ली गई भिन्नों के तुल्य हों। प्रयास कीजिए। 1। क्या 1/3 और 2/7, 2/5 और 2/7 तथा 2/9 और 6/27 तुल्य भिन्न हैं? कारण दीजिए। 2। चार तुल्य भिन्नों का एक अन्य उदाहरण दीजिए। 3। प्रत्येक भिन्न को पहचानिए। क्या ये भिन्न तुल्य हैं? तुल्य भिन्नों को समझना। 1/2, 2/4, 3/6 इत्यादि, 36/72 इत्यादि में से सभी तुल्य भिन्न हैं। ये एक पूर्ण का समान भाग निरूपित करती हैं।
सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। तुल्य भिन्न एक पूर्ण का समान भाग क्यों निरूपित करती हैं? हम इनमें से एक भिन्न को अन्य भिन्न से किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं? हम देखते हैं कि एक बटा दो बराबर दो बटा चार बराबर एक गुणा दो बटा दो गुणा दो है। इसी प्रकार एक बटा दो बराबर तीन बटा छह बराबर एक गुणा तीन बटा दो गुणा तीन तथा एक बटा दो बराबर चार बटा आठ बराबर एक गुणा चार बटा दो गुणा चार है। एक दी हुई भिन्न की तुल्य भिन्न ज्ञात करने के लिए आप उसके अंश और हर को एक समान शून्येतर संख्या से गुणा कर सकते हैं। रजनी कहती है कि एक बटा तीन की समतुल्य भिन्न है। एक गुणा दो बटा तीन गुणा दो बराबर दो बटा छह, एक गुणा तीन बटा तीन गुणा तीन बराबर तीन बटा नौ, एक गुणा चार बटा तीन गुणा चार बराबर चार बटा बारह इत्यादि। क्या आप उससे सहमत हैं? कारण सहित स्पष्ट कीजिए। पृष्ठ एक सौ छप्पन। प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित में से प्रत्येक की पाँच तुल्य भिन्न ज्ञात कीजिए। एक, दो बटा तीन, दो, एक बटा पाँच, तीन, तीन बटा पाँच, चार, पाँच बटा नौ। अन्य विधि। क्या तुल्य भिन्न ज्ञात करने की कोई अन्य विधि भी है? आकृति सात दशमलव एक एक को देखिए। यहाँ दो आकृतियाँ हैं। यहाँ चार बटा छह छायांकित है। यहाँ दो बटा तीन छायांकित है। इनमें छायांकित वस्तुओं की संख्याएँ समान हैं, अर्थात चार बटा छह और दो बटा तीन तुल्य भिन्न हैं। चार बटा छह बराबर दो बटा तीन बराबर चार भाग दो बटा छह भाग दो। एक दी हुई भिन्न के तुल्य भिन्न ज्ञात करने के लिए हम उस भिन्न के अंश और हर को एक समान शून्येतर संख्या से भाग दे सकते हैं। बारह बटा पंद्रह के तुल्य एक भिन्न बारह भाग तीन बटा पंद्रह भाग तीन बराबर चार बटा पाँच है। क्या आप नौ बटा पंद्रह के तुल्य एक ऐसी भिन्न ज्ञात कर सकते हैं जिसका हर पाँच हो? उदाहरण तीन, दो बटा पाँच के तुल्य ऐसी भिन्न ज्ञात कीजिए जिसका अंश छह है।
हल। हम जानते हैं कि दो गुणा तीन बराबर छह है। इसका अर्थ है कि तुल्य भिन्न प्राप्त करने के लिए हमें दी हुई भिन्न के अंश और हर को तीन से गुणा करना चाहिए। इस प्रकार दो बटा पाँच बराबर दो गुणा तीन बटा पाँच गुणा तीन बराबर छह बटा पंद्रह है। अतः वांछित तुल्य भिन्न छह बटा पंद्रह है। क्या आप इसे चित्रीय रूप से दर्शा सकते हैं? उदाहरण चार, पंद्रह बटा पैंतीस के तुल्य वह भिन्न ज्ञात कीजिए जिसका हर सात हो। पृष्ठ एक सौ सत्तावन। हल हमें प्राप्त है पंद्रह बटा पैंतीस बराबर डैश बटा सात। हम हरों को देखें, चूंकि पैंतीस भाग पाँच बराबर सात है, इसलिए हम पंद्रह बटा पैंतीस के अंश और हर दोनों को पाँच से भाग देंगे। हमें प्राप्त होता है पंद्रह बटा पैंतीस बराबर पंद्रह भाग पाँच बटा पैंतीस भाग पाँच बराबर तीन बटा सात। इस प्रकार डैश को तीन से प्रतिस्थापित कर हम पंद्रह बटा पैंतीस बराबर तीन बटा सात प्राप्त करते हैं। एक रोचक तथ्य, तुल्य भिन्नों के बारे में एक बात बहुत रोचक है। दी हुई सारणी को पूरा कीजिए। पहली दो पंक्तियां पूरी कर दी गई हैं। सारणी के स्तंभ हैं तुल्य भिन्न, पहली के अंश और दूसरी के हर का गुणनफल, दूसरी के अंश और पहली के हर का गुणनफल। क्या गुणनफल समान है? एक बटा तीन बराबर तीन बटा नौ, एक गुणा नौ बराबर नौ, तीन गुणा तीन बराबर नौ। हाँ। चार बटा पाँच बराबर अट्ठाईस बटा पैंतीस, चार गुणा पैंतीस बराबर एक सौ चालीस, पाँच गुणा अट्ठाईस बराबर एक सौ चालीस। हाँ। एक बटा चार बराबर चार बटा सोलह है। डैश डैश डैश। दो बटा तीन बराबर दस बटा पंद्रह डैश डैश डैश। तीन बटा सात बराबर चौबीस बटा छप्पन डैश डैश डैश। उपरोक्त सारणी से हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं? इन सभी में पहली के अंश और दूसरी के हर का गुणनफल दूसरी के अंश और पहली के हर के गुणनफल के बराबर है। ये दोनों गुणनफल कैंची गुणनफल यानी क्रॉस प्रोडक्ट्स कहलाते हैं।
तुल्य भिन्नों के अन्य युग्मों के लिए भी कैंची गुणनफल ज्ञात कीजिए। क्या आप तुल्य भिन्नों का ऐसा युग्म प्राप्त करते हैं जिनमें कैंची या क्रॉस गुणनफल बराबर नहीं है? इस नियम से कभी-कभी तुल्य भिन्नों को ज्ञात करने में सहायता मिलती है। उदाहरण पाँच, दो बटा नौ के तुल्य वह भिन्न ज्ञात कीजिए जिसका हर तिरसठ है। हल हमें प्राप्त है दो बटा नौ बराबर डैश बटा तिरसठ, पृष्ठ एक सौ अट्ठावन। इसके लिए नौ गुणा डैश बराबर दो गुणा तिरसठ होना चाहिए, परंतु तिरसठ बराबर सात गुणा नौ है, इसलिए नौ गुणा डैश बराबर दो गुणा सात गुणा नौ बराबर चौदह गुणा नौ बराबर नौ गुणा चौदह या नौ गुणा डैश बराबर चार गुणा चौदह। तुलना करने पर डैश बराबर चौदह हुआ, अतः दो बटा नौ बराबर चौदह बटा तिरसठ है। सात दशमलव सात भिन्न का सरलतम रूप। एक भिन्न छत्तीस बटा चौवन दी हुई है। आइए इसके तुल्य एक ऐसी भिन्न प्राप्त करने का प्रयत्न करें जिसके अंश और हर में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड न हो। हम ऐसा कैसे करते हैं? हम जानते हैं कि छत्तीस और चौवन दोनों दो से विभाज्य हैं, इसलिए छत्तीस बटा चौवन बराबर छत्तीस भाग दो बटा चौवन भाग दो बराबर अठारह बटा सत्ताईस। परंतु अठारह और सत्ताईस में भी एक के अतिरिक्त अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंड हैं। ये उभयनिष्ठ गुणनखंड एक, तीन और नौ हैं। अतः अठारह बटा सत्ताईस बराबर अठारह भाग नौ बटा सत्ताईस भाग नौ बराबर दो बटा तीन। चूंकि दो और तीन में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, इसलिए वांछित भिन्न दो बटा तीन है। इस प्रकार की भिन्न सरलतम रूप यानी सिंपलेस्ट फॉर्म की भिन्न कहलाती है। इस प्रकार एक भिन्न सरलतम रूप यानी सिंपलेस्ट फॉर्म या न्यूनतम रूप यानी लोएस्ट फॉर्म में तब कही जाती है जब उसके अंश और हर में एक के अतिरिक्त कोई अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंड न हो। एक खेल। यहाँ दी हुई समतुल्य भिन्न बहुत रोचक है। प्रत्येक में एक से नौ तक के अंक एक बार प्रयोग किए गए हैं।
दो बटा छह बराबर तीन बटा नौ बराबर अट्ठावन बटा एक सौ चौहत्तर। दो बटा चार बराबर तीन बटा छह बराबर उनासी बटा एक सौ अट्ठावन। क्या आप ऐसी दो और समतुल्य भिन्न ज्ञात कर सकते हैं? सबसे छोटा रास्ता। सरलतम रूप में तुल्य भिन्न ज्ञात करने का सबसे छोटा रास्ता यह है कि दी हुई भिन्न के अंश और हर का म स निकाला जाए और फिर अंश और हर दोनों को इस म स से भाग दे दिया जाए। इस प्रकार सरलतम रूप में तुल्य भिन्न प्राप्त हो जाएगी। पृष्ठ एक सौ उनसठ। भिन्न छत्तीस बटा चौबीस को लीजिए। छत्तीस और चौबीस का म स बारह है, अतः छत्तीस भाग बारह बटा चौबीस भाग बारह बराबर तीन बटा दो। इस प्रकार म स की अवधारणा एक भिन्न को न्यूनतम या सरलतम रूप में बदलने में हमारी सहायता करती है। प्रयास कीजिए। एक, निम्न को सरलतम में लिखिए। एक, पंद्रह बटा पिछहत्तर, दो, सोलह बटा बहत्तर, तीन, सत्रह बटा इक्यावन, चार, बयालीस बटा अट्ठाईस, पाँच, अस्सी बटा चौबीस। दो, क्या उनचास बटा चौंसठ अपने सरलतम रूप में है? प्रश्नावली सात दशमलव तीन। एक, प्रत्येक चित्र में छायांकित भागों के लिए भिन्न लिखिए। क्या ये सभी भिन्न तुल्य हैं? दो, छायांकित भागों के लिए भिन्नों को लिखिए और प्रत्येक पंक्ति में से तुल्य भिन्नों को चुनिए। पृष्ठ एक सौ साठ। तीन, निम्न में से प्रत्येक में डैश को सही संख्या से प्रतिस्थापित कीजिए। ए दो बटा सात बराबर आठ बटा डैश, बी पाँच बटा आठ बराबर दस बटा डैश, सी तीन बटा पाँच बराबर डैश बटा बीस, डी पैंतालीस बटा साठ बराबर पंद्रह बटा डैश, ई अठारह बटा चौबीस बराबर डैश बटा चार। चार, तीन बटा पाँच के तुल्य वह भिन्न ज्ञात कीजिए जिसका ए हर बीस है, बी अंश नौ है, सी हर तीस है, डी अंश सत्ताईस है। पाँच, छत्तीस बटा अड़तालीस के तुल्य वह भिन्न ज्ञात कीजिए जिसका ए अंश नौ है, बी हर चार है। छह, जांच कीजिए कि निम्न भिन्न तुल्य हैं या नहीं। ए पाँच बटा नौ, तीस बटा चौवन, बी तीन बटा दस, बारह बटा पचास, सी सात बटा तेरह, पाँच बटा ग्यारह।
सात, निम्नलिखित भिन्नों को उनके सरलतम रूप में बदलिए। ए अड़तालीस बटा साठ, बी एक सौ पचास बटा साठ, सी चौरासी बटा अट्ठानवे, डी बारह बटा बावन, ई सात बटा अट्ठाईस। आठ, रमेश के पास बीस पेंसिल थीं, शीलू के पास पचास पेंसिल और जमाल के पास अस्सी पेंसिल थीं। चार महीने के बाद रमेश ने दस पेंसिल तथा शीलू ने पच्चीस पेंसिल प्रयोग कर लीं और जमाल ने चालीस पेंसिल प्रयोग कर लीं। प्रत्येक ने अपनी पेंसिलों की कौन सी भिन्न प्रयोग कर ली? जांच कीजिए कि प्रत्येक ने अपनी पेंसिलों की समान भिन्न प्रयोग की है। नौ, तुल्य भिन्नों का मिलान कीजिए और प्रत्येक के लिए दो भिन्न और लिखिए। एक, दो सौ पचास बटा चार सौ, दो, एक सौ अस्सी बटा दो सौ, तीन, छह सौ साठ बटा नौ सौ नब्बे, चार, एक सौ अस्सी बटा तीन सौ साठ, पाँच, दो सौ बीस बटा पाँच सौ पचास। ए दो बटा तीन, बी दो बटा पाँच, सी एक बटा दो, डी पाँच बटा आठ, ई नौ बटा दस। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.